गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। योग और साधना जो गुण है वो जीवन के साथ जुड़ा हुआ है। योग साधना में ध्यान धारणा के कितने विनियोग किए जाते हैं, इनमें त्राटक का अपना एक विशेष स्थान है। त्राटक की साधना बिंदु साधना के रूप में होती है। बिंदु साधना का मतलब है अपने आप को एकाग्र करना। एकाग्र करने का मतलब है निराकार परब्रह्म के ज्योति स्वरूप का ध्यान, इसको कह सकते हैं। आरंभिक अभ्यास में भगवान की जो छवि है, आकृति है, उसे इंसान के रूप में मानना पड़ता है और उसके साथ भावनात्मक आदान प्रदान करना होता है। बात को समझ लेना अच्छे से। जब हम बुराई के क्षेत्र में, लोभ मोह के क्षेत्र में चलते हैं, वहां भी आदान प्रदान ही होता है, परंतु यही आदान प्रदान मनुष्य रूप में भगवान की छवि से ज्योति पर और ज्योति से निराकार पर जब उतरने लग जाता है और दोनों के बीच में लेन देन का तारतम्य जुड़ने लग जाता है, तो उसी को योग कहते हैं। योग भावनात्मक आदान प्रदान जब होने लग जाए तो योग। भक्ति योग की साधना भगवान की मनुष्य आकृति की छवि के साथ इतनी सघन आत्मीयता होनी चाहिए कि अभ्यास में प्रेम की सरसता उसके बिना आएगी नहीं। प्रेम की सरसता उसके बिना आएगी नहीं। एक बात ईमानदारी से देखना, जब आप अपने दैनिक जीवन के कार्यों को करते रहते हैं तो उस दैनिक जीवन के कार्यों में हाथ से तो कार्य करते रहते हैं, मस्तिष्क से भी कार्य करते रहते हैं, परंतु मन किसी और रस में लगा हुआ होता है। तन्मयता, एकाग्रता इसी को कहते हैं, जहां बुद्धि और मन एक हो जाए। हम सांसारिक कार्य करें, परंतु चेतना से, आत्मा से हम ईश्वर में रहे। याद रखना, प्रेम की सरसता जब श्रद्धा के साथ जाकर के मिलती है तो भावना की परिपक्वता का अवलंबन होने लग जाता है। मन की एकाग्रता के लिए अनेक अभ्यास किए जाते हैं। ऊंची कक्षा में ज्ञान की प्रधानता होती है और कुछ नहीं होती है। व्यक्ति वही होता है जो नीची कक्षा से शुरू करता है, पर ऊंची कक्षा तक जाते जाते ज्ञान की मैच्योरिटी का नाम ही ऊंची कक्षा है। भावुकता के अवलंबन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। बहुत से भाई बहन बहुत भावुक होते हैं, परंतु वो भाव अतिरेक होता है। जो भावनाओं के रूप में बह जाते हैं उनमें स्थिरता नहीं होती है। विवेक और तत्व दर्शन भी उतना ही आनंद देने लगता है जितना के आरंभिक छात्रों को भक्ति भावना के सहारे मिलता है। आत्मदर्शन, आत्म साक्षात्कार, आत्मानुभूति, ब्रह्मपरायणता की स्थिति, तत्वनिष्ठा की प्रधानता इसी को ही कहते हैं। इसी से पैदा होती है, उदय होती है ऋतंभरा प्रज्ञा। आत्मा और परमात्मा की जो चैतन्य अवस्था है वो जब आपके अंदर पैदा हो जाएगी, वो अवस्था जब आपके अंदर पैदा हो जाएगी तो उस स्तर की सरसता आपके अंदर क्रियाशील हो जाएगी।
देखो भाई, बच्चे में सारी विशेषताएं होती हैं, उठने गिरने का क्रम चलता है, परंतु उसी में से दौड़ने का क्रम भी निकल आता है। पहले उल्टी सीधी वैसी रेखाएं खींचता है, पर अभ्यास करते करते स्पीड से लिखना उसको आ जाता है। वैसी कुछ कुछ बातें करता है, अंडबंड बोलता है, परंतु धीरे धीरे बोलने से उसी अभ्यास के द्वारा उसमें स्पष्ट शब्दों को बोलने की क्षमता पैदा हो जाती है। आत्मदर्शन, आत्म साक्षात्कार, आत्मानुभूति या ब्रह्म प्राणता की स्थिति इसी रसा अनुभूति के कारण होती है, इसी रसा अनुभूति के कारण होती है। जब ये स्थिति पैदा हो जाती है तो तत्वनिष्ठा उस समय व्यक्ति की प्रधानता हो जाती है। जब उसकी प्रधानता होती है तो ऋतंभरा प्रज्ञा का उदय यहीं से होता है, यहीं से ऋतंभरा प्रज्ञा का उदय होता है। आत्मा और परमात्मा का चैतन्य स्वरूप दोनों आपस में इसी ऋतंभरा प्रज्ञा के द्वारा तन्मय होते हैं। दोबारा से कह रहा हूं, जैसे बच्चे के विषय में मैंने कहा कि वो आड़ी टेढ़ी रेखाएं खींचता है पर उसी से उसे लिखना आ जाता है, हमारी स्थिति भी कल्पना से शुरू होती है। कल्पना से कल्पित आकृतियां, भगवान की छवियां हम अपने हृदय में बनाते हैं, उनका सहारा लेते हैं। और बाल बुद्धि, उस समय की बुद्धि को कह रहा हूं, बाल बुद्धि जैसी स्थिति से अपने आप को शुरू करते हैं। मैंने कहा है प्रौढ़ावस्था परिपक्वता को, ज्ञान की परिपक्वता को कहते हैं। जैसे जैसे वो मैच्योरिटी आपके अंदर आती चली जाएगी, आपकी गरिमा गौरव सर्वोपरि होता हुआ चला जाएगा। आत्मबोध और तत्वबोध पूरा पूरा समाधान आपके अंदर प्रकट होने लग जाएगा। तब सहज स्वाभाविक आनंद की प्राप्ति आपको होने लग जाएगी। मैं ये सब क्यों बोल रहा हूं? एक महीने का समय आप लोगों को दिया है बदलने के लिए। देखिए कैसे कह दिया, इतना कठिन कार्य है, कैसे कह दिया, परंतु साथ देना, ऐसे ही खेल मत समझ लेना। ये जरूर कह रहा हूं कि बाल बुद्धि से शुरू में खेल ही करना होता है, आड़ी टेढ़ी लकीरें खींचनी होती हैं। बताओ किसको योग आता है, किसको ध्यान आता है, किसका मन रुकता है, किसमें एकाग्रता है, किसमें तन्मयता है, अभी किसी में भी नहीं है। एक महीने की बात कही है, एक महीने बाद आप में से बीजांकुर होने लग जाएंगे। आप उस दिन की स्थिति को देख लेना जो रामनवमी की आपकी थी, और उस अवस्था को भी देख लेना जो अगली नवमी पर आपकी होगी। बहुत दूर नहीं है, नजदीक आती जा रही है, नजदीक आती जा रही है। भगवान का सत चित्त सहज स्वाभाविक आनंद रूप हमारा आराध्य बनता है। जिस स्थिति में सत्यम शिवम सुंदरम की तात्विक अनुभूति आपको होने लग जाए, वो भक्ति भावना है, उसी को भक्ति भावना कहते हैं। इसकी तुलना न्यून्य नहीं, बहुत ऊंची होती है, बहुत ऊंची होती है। समाधान तो तथ्य से होता है जब वो आपके अंदर प्रकट होने लग जाते हैं। व्यापक सत्ता निराकार होती है, व्यापक सत्ता निराकार होती है, पर आप में प्रकट होती है। आपके अंदर वो सत्ता प्रकट होती है। मैं आप बड़े अच्छे से आपको कह रहा हूं, जब वो सत्ता आपकी सत्ता पर काम करने लग जाती है तो आकार आपका होता है और सत्ता उसकी होती है।
व्यापक सत्ता का निराकार रूप यही साकार होता है। उच्च स्तरीय साधना तत्वबोधनी ब्रह्म विद्या का अवलंबन इसी को ही कहते हैं। वेदांत विज्ञान की यही पृष्ठभूमि है। भाई देखिए, ध्यान के लिए कोई आकार तो आपको लेना ही पड़ेगा, कोई तो आकार आपको लेना पड़ेगा। बगैर आश्रय लिए आप इस कार्य को नहीं कर सकते। साधना का प्रमुख अवलंबन ध्यान ही है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए ब्रह्म को प्रकाश पुंज माना जा सकता है। प्रकाश पुंज ईश्वर प्रदत्त भगवान की साकार प्रतिमा, भगवान की साकार प्रतिमा, झुटलाना नहीं। सूर्य क्या है? मैं आप लोगों से सवाल कर रहा हूं, सूर्य क्या है? सारे के सारे वो गुण जो ज्योति में होते हैं, चेतना में होते हैं, सारे गुण उसके अंदर हैं, सब में वही प्रकट होता है, सबको स्तर वही देता है। इसलिए ईश्वर प्रदत्त जो साकार प्रतिमा है उसको हम सूर्य के रूप में मान सकते हैं। उसी की छोटी बड़ी आकृतियां निराकारवादी ध्यान करते हैं। इसके लिए मैं एक बात कहूंगा, उगते हुए सूर्य की छवि को अभ्यास के द्वारा अपने अंतःकरण के अंदर बसाया जाए, परंतु अनुभव के द्वारा जिस तरह से उगता हुआ सूर्य कुछ ही समय बाद तेजो में प्रकाश के रूप में दहकने लग जाता है, प्रकाशित हो जाता है, वैसे ही उसका स्वरूप हम अपने अंतःकरण में पैदा कर लें। अपने अंतःकरण में बड़ी छोटी बात मत समझना ना, बड़ा हल्के में मत लेना जो कुछ कहा जा रहा है। उस स्वरूप को हम अपने अंदर प्रकट कर लें, ऐसा प्रयास हम करें। मैंने कहा है जिस तरह से बाल बुद्धि अभ्यास के द्वारा लिखना, पढ़ना, चलना, बोलना सब सीख जाती है, वैसे ही हम भी काल्पनिक आकार आकृति को साकार रूप देना शुरू कर दें। परब्रह्म की सविता के रूप में इसी आधार पर प्रतिष्ठापना की गई है। गायत्री का प्राण सविता है। सविता की आकृति जो मैंने अभी कहा, प्रातःकालीन उगते हुए सूर्य के रूप में जो दैदीप्यमान और कहिए स्वर्णिम सूर्य के रूप में विकसित होने लग जाता है। परम पूज्य गुरुदेव ने ध्यान के अंदर भगवान की इसी छवि का हर जगह पर प्रयोग किया है, हर जगह पर प्रयोग किया है। मैं भी आत्मीय निवेदन आपसे कर रहा हूं, ऐसा ही आप भी करना शुरू कर दें। आज के बाद कल से जो मैं प्रवचन करूंगा उसमें यही बात आपको समझाने की बात करूंगा कि किस तरह से हम अपने आप के स्वरूप को बदल सकते हैं, उसके लिए हमको क्या-क्या करना होगा। बड़े दिन से मेरे मन में था, रोक करके रखा हुआ था कि आपको बताऊं। कोशिश कल से शुरू करूंगा और एक दो दिन में उस स्तर पर आपको ले जाने की कोशिश करूंगा। इसको बोध मानना, बोध, बोध। बुद्धत्व को प्राप्त हुए थे बुद्ध, आप भी उस बुद्धत्व को प्राप्त हो जाएं, बोध को प्राप्त हो जाएं और बोध को प्राप्त होकर के वहां से अपनी चेतना को गति दें। प्रकाश के रूप में ध्यान साधना के सभी प्रकार त्राटक कहलाते हैं। प्रकाश के रूप में जिस तरह की कोई भी साधना की जाए उसको त्राटक कहते हैं। खुले नेत्रों से किसी प्रकाश प्रतीक को देखा जाए और आंखें बंद कर ली जाएं, ज्योति जो अंदर जाकर के मस्तिष्क के अंदर बनती है वही त्राटक है, पर धीरे धीरे उसमें स्थिरता लाएं। परम पूज्य गुरुदेव ने कहा है कि दो सेकंड तक आप सूर्य को देखिए, उसके बाद नेत्रों को बंद करिए और अपनी कल्पनाएं उसके साथ जोड़िए, अपनी कल्पनाएं उसके साथ जोड़िए।
देखना, जैसे जैसे रसानुभूति आपको होने लग जाएगी, सूर्य की स्थिति स्पष्ट आपको होने लग जाएगी। यही रसानुभूति है और इसको रुचि भी कहते हैं। इसका एक नाम रुचि भी है। आप एक काम और भी कर सकते हैं। मैंने कुछ बिटियाओं को पिछले दिनों ध्यान कराया था और ये ध्यान कराया था, सूर्य का भी ध्यान कराया है और चंद्रमा का भी ध्यान कराया है। रात्रि में चंद्रमा, चंद्रमा को तो दो सेकंड देखने की आवश्यकता नहीं है, आप लगातार उनको देख सकते हैं, परंतु अपना वार्तालाप उनके साथ कर सकते हैं। लगातार देख करके वार्तालाप उनके साथ कर सकते हैं। इसलिए क्या किया जाए, अभी सूर्य चंद्रमा धीरे धीरे कृष्ण पक्ष चल रहा है, छोटा, उनका समय छोटा होता चला जा रहा है, पर सवेरे के वक्त दिखाई देते हैं। अगर जल्दी से उठ करके छत पे जाकर के आधा घंटा तक मंत्रणा उनके साथ कर ली जाए, मैं तो कहता हूं सबसे ऊपर जाकर के छत पर बैठ करके माला लेकर के एक टक उन्हें देख करके अपना जप भी उनके साथ कर लिया जाए तो अति उत्तम योगा अभ्यास हो जाएगा। चिंतन की क्षमता पर दबाव दिया जाए और यह भी किया जा सकता है कि जब चंद्रमा भी ना दिखाई दे तो आकाश में तारामंडल भी होते हैं। जो सबसे ज्यादा चमकने दमकने वाला तारा हो, आप उसको भी आधार बना सकते हैं। प्रकाश को भगवान का प्रतीक माना जाए और उसकी किरणें अपने तक, यानी कि अपनी चेतना तक, यानी कि अपनी चेतना में प्रवेश कराई जाएं। दिव्यता, बलिष्ठता प्रदान करने की धारणा बनाई जाए। मोटे तौर पर यह कह सकते हो ये त्राटक साधना है। परम पूज्य गुरुदेव ने भी त्राटक साधना कराई है। उसके लिए उन्होंने कहा है, एक सफेद पेपर लीजिए, एक रुपए के सिक्के के बराबर उस पर काला कर लीजिए और उसके बीचों बीच एक बारीक छेद कर लीजिए। उसे किसी चीज पर ऐसा लगा लीजिए कि वो ऊपर लग जाए, यानी कि आपकी आंख की सीध में वो जो छेद है वो आपकी आंख की सीध में हो, और उसके बिल्कुल पीछे एक दीपक जला करके रख लीजिए। एक टक उस छेद में से आप ज्योति को देखिए। जैसे जैसे आपका ध्यान उस पर जमता चला जाएगा, वो छिद्र बड़ा होने लग जाएगा। छिद्र बड़ा नहीं होगा, आपको महसूस होने लग जाएगा, और उस छिद्र में से प्रत्यक्ष ज्योति आपको दिखने लग जाएगी। अभी मैं फिर से बोल रहा हूं, छिद्र कितना बड़ा है? बड़ा छोटा सा सुई की नोक के बराबर है, पर एक टक एकाग्र होकर के देखने से ऐसी अनुभूति होने लग जाती है कि छिद्र फैलने लग गया, और अवस्था यहां तक पहुंच जाती है कि उसके पीछे लहराती हुई साक्षात ज्योति आपको प्रकट होने लग जाती है। इससे आगे का जो त्राटक का अभ्यास है वो दोनों नेत्रों के बीच में आज्ञा चक्र होता है। यहां पर जहां बिंदी लगाते हैं, तिलक लगाते हैं, इसको तृतीय नेत्र भी कहते हैं। शिव और दुर्गा की देवियों, जो तीनों देवियां हैं, वो तीन नेत्र उसमें बताए गए हैं। विशिष्ट अवयव प्रत्येक मनुष्य में वैसे ही हैं जैसे परमात्मा में है, किंतु वो प्रसुप्त स्थिति के अंदर पड़े रहते हैं, उनको जगाना पड़ता है। ये साधना अब आप लोग शुरू करें। मेरा मन है कल से कुछ व्यवहारिक साधना बताने का, उन व्यवहारिक साधनाओं को भी किया जाए।
जागृत होने पर दिव्य दृष्टि आपको प्राप्त होगी। दिव्य दर्शन, दूरदर्शन इसी जागरण का नाम है। गांधारी ने इसी दिव्य दृष्टि को जगा लिया था और इसी के सहारे अपने पुत्र दुर्योधन को वज्र का बना दिया था। संजय ने इसी दिव्य दृष्टि को जगा लिया था और जितना भी युद्ध का परिदृश्य था उसको कहीं एकांत में बैठ करके वैसा का वैसा ही बता रहे थे। भगवान शिव ने तित्र नेत्र को खोलकर उसकी ऊर्जा से कामदेव को जला करके भस्म कर दिया था। ऐसे ऐसे कितने ही प्रसंगों का वर्णन हमारे आध्यात्मिक क्षेत्र में मिलता है। मैं यहां ये कहूंगा, ये आज्ञा चक्र है। अगर ये चक्र आपका जग गया, मैं फिर से कहता हूं, बुझे हुए दीपक को जलता हुआ दीपक ही जलाता है। बुझे हुए दीपक से किसी दीपक को जलाया नहीं जा सकता। हम बुझे हुए दीपक के समान हैं, परंतु हमारी आराध्य सत्ता वो बुझे हुए दीपक के समान नहीं है, वो चैतन्य और जागृत है। अंतः त्राटक से प्रकाश ज्योति की धारणा सूक्ष्म शरीर के अंतर्गत, अर्थात जो अचेतन मन है उसमें अतीव क्षमताएं जो उसके अंदर भरी हैं उनका वो केंद्र है। षटचक्रों का वर्णन भी परम पूज्य गुरुदेव ने गायत्री महाविज्ञान के अंदर किया है। उन्हें जागृत बनाने के लिए जिन उपायों को काम में लाया जाता है उनमें एक उन केंद्रों पर प्रकाश ज्योति जलने का ध्यान किया जाए। मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत, विशुद्धि, आज्ञा चक्र, ये षट चक्र कहलाए जाते हैं। इसके स्थान सुनिश्चित हैं। इसके स्थानों पर प्रकाश को धारण करने से उनमें हलचल उत्पन्न होती है, मूर्छना जागृति में बदल जाती है। जितनी दक्षिण मार्गी साधना है उसमें जागरण की प्रक्रिया ऊपर से नीचे की तरफ चलती है और जितने वाम मार्ग हैं वो नीचे से ऊपर की तरफ चलते हैं। गायत्री की उच्च स्तरीय पंचकोशीय साधना आज्ञा चक्र है। पहला स्थान उसका आज्ञा चक्र है। कुंडली जागरण में मूलाधार से जागरण प्रक्रिया आरंभ होती है। ध्यान में त्राटक का अभ्यास आज्ञा चक्र से आरंभ होता है। सूर्य या दीपक की लो का प्रकाश आज्ञा चक्र के स्थान पर किया जाता है और विश्वास किया जाता है कि उस अतिरिक्त ऊर्जा के पहुंचने से उस केंद्र के में आलोक उत्पन्न हो जाएगा और प्रकाश से सूक्ष्म शरीर अभिनव ऊष्मा को, उस शक्ति को अवशोषित करता हुआ, अपने में संचार करता हुआ अपनी शक्ति का विस्तार करता जाएगा। दीपक सर्वसुलभ है, वो हर समय सर्वत्र सरलतापूर्वक उपलब्ध हो जाता है। सूर्य तो देखने योग्य तभी तक रहता है जब तक स्वर्णिम श्वेत होने की स्थिति उसकी पैदा हो, वहीं तक देखने की उपयोगिता है। श्वेत होते ही ध्यान की उपयोगिता चलती रहती है। ये जगह हर किसी को हर दिन सुविधा के साथ नहीं मिलती। आजकल बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें हो गई हैं। अगर किसी का घर छोटा है तो वो घर उन घरों के बीच में दबकर के रह गया है। उनको सूर्य के दर्शन तभी होते हैं जब सूर्य ऊपर आ जाते हैं और उस समय वो ध्यान के लायक नहीं रह जाते। इसलिए दीपक सर्वसुलभ है और हर समय, किसी भी समय, चाहे सूरज अभी उग रहे हो, चाहे दिन की दोपहरी हो, किसी भी समय दीपक का ध्यान त्राटक के रूप में आप कर सकते हैं। भूमध्य के भीतरी खोखले में ज्योति के जागृत होने की भावना की जाती है। उस प्रकाश से सूक्ष्म शरीर का सारा क्षेत्र ज्योतिर्मय और सशक्त होने की धारणा की जाती है। जब प्रकाश दर्शन धूमिल होने लगे तो फिर से आंखें खोलिए और प्रकाश को देखिए, पलक झपकिए, बंद कर लीजिए और फिर उसी प्रक्रिया को चलाना शुरू कर दें। ये अभ्यास मैंने पहले कहा था, मन को रोक करके एकाग्र करने की प्रक्रिया मैंने कहा था और ये कहा था एक मिनट से लगाकर पंद्रह मिनट तक ये क्रिया की जाए, ये क्रिया की जाए। सचमुच जानना, कर तो हम सब कुछ सकते हैं, परंतु सांसारिकता ने हमको घेर करके रखा हुआ है। ये विषय आज का नहीं है, कल से शुरू होगा। इससे निजात दिलाने का जो तरीका है वो कल से शुरू होगा। मैं ये कहूंगा, अभी आप केवल ध्यान धारणा पर रुके रहें, धीरे धीरे अपने अभ्यास को बढ़ाएं। भूमध्य भाग में, उसकी सीध में, मस्तिष्क के मध्य भाग में पीनियल और पिट्यूटरी नाम की दो ग्रंथियां होती हैं। उनके हार्मोन्स स्राव और ऊर्जा प्रवाह शरीर और मस्तिष्क की विभिन्न प्रकार के अनुदान प्रदान करते हैं, जो हमारे मस्तिष्क को जागृत करते हैं। जितने भी शरीर शास्त्री हैं, इन ग्रंथियों के असाधारण महत्व के बारे में वो इस बात को स्वीकार करते हैं कि मनःशास्त्र के सूक्ष्म विज्ञानी इन ग्रंथियों को चेतना की, अतीन्द्रिय क्षमताओं की रहस्यमय परतों के रूप में इसके अंदर अपनी चेतना का समावेश करते हुए उस अवस्था तक अपने आप को लेकर के जाते हैं जिसमें परम अवस्था की तरफ जीव चलता हुआ चला जाता है, उस उच्च स्तर की तरफ को लेकर के जाते हुए चले जाते हैं। मैं आप लोगों से ये विनती कर रहा हूं कि साधना को आरंभ किया जाए, साधना को आरंभ किया जाए। अब मेरा मन है कि उसके व्यवहारिक रूप को, उसका जो व्यवहारिक रूप है उसको निराकार से साकार में लाया जाए। जब वो व्यवहार में आने लग जाएगा, व्यवहार में आने लग जाएगा, आपकी कार्य कुशलता और क्षमता को बढ़ाने लग जाएगा। कल से आप मन बना लें, इस साधना को मैं कल से शुरू कराने की बात को सोच रहा हूं।
अभी केवल आपको इतना कह करके आज मैं आगरा गुरुदेव की जन्मस्थली जा रहा हूं। कुछ कार्यकर्ता मेरे साथ हैं। आगरा वाले परिजन मेरी बात को सुन रहे होंगे। मैं उनको सूचना दे रहा हूं कि अभी बस दस मिनट के अंदर हम निकलने वाले हैं। आज की बात को मैं यहीं पर संपन्न कर रहा हूं और ये उम्मीद कर रहा हूं कि जो बताया जा रहा है उसको व्यवहार में लेकर के आया जाए। ओम शांति ही शांति ही शांति ही।